Delhi BJP प्रदेश अध्यक्ष और उत्तर पूर्वी दिल्ली से सांसद manoj tiwari 12 अप्रैल से आमरण अनशन पर बैठ रहे हैं। क्यों बैठ रहे हैं, बात करेंगे। मनोज जी, आमरण अनशन क्यों?
देखिए, लोकतंत्र का गला घोंटा है कांग्रेस ने, संसद नहीं चलने दिया। हमारे क्षेत्र की पांच समस्याएं थीं जो क्वेश्चन के रूप में सदन में आनी थी। उसके बाद सदन के फ्लोर पे आकर के हम उन कार्यक्रमों में को शुरू कराने वाले थे।
डिस्कशन होता था।
इन्होंने संसद ही नहीं चलने दी।
हम्म,
Arvind kejriwal जी के सांसद भी संसद ना चलने के लिए उनके साथ थे।
हम्म,
अब समस्या है कि आखिर क्षेत्र का काम होगा कैसे।
हम्म,
हमारे यहाँ चल के देखिए भाई साहब, शास्त्री पार्क पे एक घंटा खड़े हो जाइए, आप लोगों का दर्द देख करके ना आपको हॉस्पिटल चले जाएंगे आप, इतना तकलीफ है उनका। हमारे यहाँ पानी जहरीला है, हमारे यहाँ ट्रांसपोर्ट की कोई व्यवस्था नहीं है। इन सारी चीज़ों को पूरा हो और सबसे मुद्दा जो गंभीर है वो शास्त्री पार्क पे फ्लाईओवर बने, ताकि लोग इस तकलीफ में भी घर तो अपने जल्दी से पहुंच सकें। तो ऐसे में मैं बारह अप्रैल से आमरण अनशन पे बैठ रहा हूं।
मतलब आपका ये कहना है कि संसद नहीं चलने दी गई है, एक वो मुद्दा है क्योंकि उसके कारण से आप अपनी बात नहीं रख पाए।
हाँ जी,
और दूसरा जो दिल्ली सरकार है वो भी साथ नहीं दे रही है आपके प्रोजेक्ट पूरे होने में।
यही बात बोल रहा हूं कि शास्त्री पार्क का फ्लाईओवर बना दो, मेरा बैठने का मेन मुद्दा है, इसको मैं सदन में उठाना चाहता था, नहीं उठा पाए। अब हम वहीं जनता में उठाएंगे और मैं चाहूँगा कि हम हमारी ये जो जो भी कंसर्न लोग हैं वो इस समस्या को अपने ध्यान में लें, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट की जनता बहुत परेशान है, इसके लिए मुझे बैठना पड़ रहा है।
मनोज जी, आमरण अनशन बहुत बड़ा स्टेप है आपकी तरफ से, आपको लगता नहीं कि विरोध का दूसरा तरीका भी इसमें हो सकता था, हड़ताल हो सकती थी?
भैया, इसके बिना नहीं इनके कान पे जू नहीं रहेंगे, और जब हम काम नहीं करा सकते तो जी के क्या करेंगे यार, लोगों ने चुना है बहुत भाव से।
मनोज जी, उपवास राहुल गांधी ने भी आज रखा है, राजघाट पर बैठे हैं सद्भाव के लिए, क्या लगता है वाकई में जो सौहार्दपूर्ण सद्भाव भारत का है वो खत्म हो रहा है, उनका ये कहना है?
असल में सद्भाव, उनका सद्भाव है भ्रष्टाचार, उनका सद्भाव है जातियों में बांटो, उनका सद्भाव है तुष्टिकरण, तो <laughs> ये सब नहीं हो पा रहा है ना, इसलिए राहुल जी परेशान हैं। लेकिन इनको कोई बताए ना कि तीन घंटे का उपवास नहीं होता है, लंच और डिनर के बीच में तो छः घंटे का गैप होता है महाराज। आप ये अभी एक फोटो भी आई है जिसमें ये लोग बड़ा अच्छे से सब लोग खाना वाना खा रहे हैं, थोड़ी देर में आपको पता चलेगा। मूलतः ये इन लोगों का गिल्ट है कि हमने लोकतंत्र का गला घोंटा है, जिसके खिलाफ बीजेपी के सांसद बारह तारीख को बैठ रहे हैं अनशन।
जो आप अपना सवाल उठा रहे हैं, जाहिर लाजिब सवाल है कि काम नहीं हो रहे हैं तो जाहिर सी बात है कैसे काम पूरे होंगे, लेकिन आपको लगता है कि आमरण अनशन क्योंकि एक बहुत बड़ा स्टेप है, कुछ भी खतरा हो सकता है आपको अगर जब बातें नहीं मानी गई, कितने दिन बाद ऐसी बातें सुनी जाएं, ऐसे में कैसे manoj tiwari अपनी जनता को, जो उत्तर पूर्वी दिल्ली जनता है, उसको बना पाएंगे?
हमें इसका फिक्र नहीं है, जनता भी मेरे साथ बैठने को तैयार है और अब तक नॉर्थ ईस्ट दिल्ली को बहुत ही नेग्लेक्ट किया गया है, हम उसके हक के लिए प्राण दे देना चाहते हैं।
चलिए, manoj tiwari का कहना है कि नेगलेक्ट किया गया उनके संसदीय क्षेत्र को, इसीलिए आमरण अनशन पर बैठ रहे हैं। तो देखना होगा कि 12 तारीख से जब आमरण अनशन पर बैठेंगे तो क्या वाकई में जो ये मुद्दे उठाने चाह रहे हैं उनमें कुछ काम हो पाता है या नहीं। कैमरामैन रोहित के साथ जीतेन्द्र चौहान, टोटल न्यूज़ दिल्ली।